कि हलो अब्रिवान वर्कम टू सी उविटी सिवल स्टाफ सो आज आल नो दैट कि पंद्रा मैं दो हजार चॉविस को आपका केमिस्ट्री का सी उटी एंट्रेंस एक्जाम हो चुका है शिफ्ट वन में आपका ये एक्जाम कंड़क्ट करवाया गया था जहां पे केमिस्ट्र देखने को मिले हैं क्या शौट अच्छे क्वेशन से क्या डिफिकल्ट क्वेशन से तो देखो सब्सक्राइब अगर मैं बताऊं तो सी उटी सिवल स्टाफ के द्वारा आपके लिए फ्री लाइफ बैच पूर स्टार्ट किया था जिसमें आपके आल्मोस सब भी सबजेक् जुए हैं वो देखने को मिले हैं तो चलो करते हैं फटा फट से ऐनलीसिस की किस तरीके का एक्जयम था तो देखो सिवल सी के्मिस्ट्री का जो एक्जयम माररे ह renewed शिफ्ट फोर का वो shift 1a मी किया गया था जिसके हम अभी क्या करेंगे short analysis के बारे में हम study करेंगे ठीक है तो देखो सबसे पहले क्या हुआ अगर मैं generally बात करूँ तो आपस तीन section से जिसमें आपके पास था that is your organic उसके बाद था आपके पास मैं बात करूँगी physical chemistry की और उसके बाद मैं बात करूँगी आपके पास इन और गैनिक chemistry की ठीक है और मुझे ऐसा रखता है कि सबसे जादा questions जो आपके पास आये तो वह कहां से आये थे डाट ज़्यानिक chemistry से थे जहां पे आपके पास टोटल 25 questions यहां से थे उसके बाद आपके पास 15 questions जो है वह physical chemistry को लेके थे और 12 questions ज कि हमारे पास 3 block element जो कि इतना बड़ा chapter है उसमें से आइकें से जस्ट अगर मैं count भी करूं उसको तो सिफ ए question वहां से था ठीक है तो इस तरीके से chemistry हमेशा unexpected role behave करती है तो कभी-कभी questions जिस chapter से आने चाहिए उससे नहीं आते हैं कभी-कभी जो है वो सारे questions एक ही chapter से आ जाते ह 25 questions जो कि अच्छा खासाई questions का लेवल था ठीक है physical and inorganic सबसे पहले बात करूं कि किस chapter से कितने questions थे so you can check it from here LD Heights, ketones and carboxlic acid से 8 questions आपके पास थे मैं उस time दी class में कहा था कि यह chapter बहुत जादा important है अल्कोहल, phenols की बात करूं तो वहां से 5 questions आपके पास थे solution वाली chapter से भी आपके पास 5 थे and DNF block से भी 5 questions coordination chemistry and electrochemistry से 5-5, chemical kinetics 4 and surface chemistry से थे आपके पास 2 questions और इसी के साथ hellolkane and hellolene से भी काफी अच्छी questions थे that is 6 questions यहां पे थे metallurgy again one जैसे कि मैंने एक class में भी कहा था कि यहां से सिफ एक या दो इससे ज़्यादा questions आपके पास नहीं आते हैं उसके बाद P block यह पहुत unexpected था कि सिर्फ एक question यहां पे था solid state that is one bio molecule that is one question and chemistry in everyday life that is one यहां पे थे ठीक है सो इस तरीके से जब मैंने तूरे chapter को analyze किया then I found कि और यहां ही chemistry में सबसे ज़्यादा aldehyde ketones and carboxylic acid उसके बाद आपके पास alcohols phenols and ethers और उसके पास उसके बाद hello alkane and hello arena the one of the most important जहां से naming reactions भी देखने को मिली और एक और बाद जो इस चीज में इस paper में मैंने analysis कि reactions ना होके बहुत से questions ऐते थे जो कि आपके knowledge को test करने थे like statement wise questions बहुत थे तो जैसे मैंने canis जरूर reaction वाला question देखा था तो वहां पे reaction से related कुछ ना पूछ के उन्होंने simple पूछा था कि इसमें alpha hydrogen present होती है या इसमें ये वाला mechanism रहता है तो इस तरीके के questions वहां पे पूछे गए थे और इसी के साथ बहुत सारी ऐसे questions हैं जो हमने अपनी class में भी किय questions are very easy questions और वह पार्ट आपके पास क्या था doable part था ठीक है so I can say कि जितनी भी study हमने अभी तक की है उसमें जितनी भी classes मैंने लिये हैं तो अगर एक बच्चा normal I can say कि अगर उसने अपनी plus two class भी ध्यान से की है और इसके अलावा गर उन्होंने मेरी class भी ध्यान से लगाई है तो 35 plus questions को आप अराम से attempt कर सकते थे मत्तब ये attemptation जो है वो आपके पास doable थी ठीक है इसी के साथ जिन वच्चे को लगता है कि 35 plus नहीं हो सकता था स्वाइकन से 30 plus तो कहीं नहीं जाता 30 questions जो है वो हर बच्चा जिसने self study भी की थी या वो कहीं से भी पढ़ रहा था या उसने मेरी classes भी देखी है तो 30 plus questions ऐसे थे आपके पास जो आपके पास कैसे थे doable पाक था ठीक है वो questions असानी से किये जा सकते थे अब इसके बाद में level of exam की बात करती हूं so I can say कि आपके पास easy level is around 30% moderate level is around 50% and difficult level is about 20% था अब देखो हुआ क्या और गैनिक से जब आपके पास questions पूछे ग है तो वो आपके पास जो है वो direct questions पूछे गई ठीक है तो यह चीज़ मुझे बहुत इच्छी लगी क्योंकि कभी क्या रहता था कि organic बहुत टिपिकल पूछ रहा जाता था और बच्चों का यह रहता था कि organic बहुत टाफ आई है बहुत जादा reactions जो है वो हम से पूछे कि organic chemistry से आपके पास direct questions पूछे गए थे इसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास physical chemistry की तो I can say यह वाला पार्ट आपके पास क्या था tricky पार्ट था क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे numerical थे बच्चों हमारे पास था एक वाइदा क्योंकि हमें 50 में से attempt करने थे सिर्फ 40 questions और अगर आप लोगों ने थोड़ा सा भी ध्यान से इस चीज़ को देखा होगा कि मुझे कौन सा question tip करना है तो I think कि आप लोग negative marking से थोड़ा सा बच जाएंगे ठीक है अगर उसमें से भी नुमेरिकल्स में से यसे तीक है आपके एक दो सौल्व हो सकते थे या दो से तीन सौल्व हो सकते थे maximum बच्चों के जो के minimum criteria लेके मैं चलूँगी तो इतने जादा भी नहीं थे इतने कम भी नहीं थे तो physical chemistry ने अच्छा रोल प्ले किया है इन और्गनिक केमिस्ट्री को मैं यूं कहूंगी कि यह सारा पार्ट आपके पास क्या था doable पार्ट था अगर आपने coordination केमिस्ट्री को थोड़ास अच्छे से पढ़ा होगा और कहीं न कहीं यह पार्ट जो हो सकता है कि आपको कई बच्चों को लेंथी भी लगावो ठीक है तो यह था पीपर की analysis की कहां से कैसे questions पूछेगे अब further जैसे बचे CUT के लिए prepare करेंगे तो उनको इस चीज़ को दिमाग में लेके चलना है कि organic chemistry के तो chapters को बिल्कुल point to point करके जाना है inorganic chemistry जो कहीं न कहीं score बढ़ाने का काम करती है लेकिन अगर concept गलत अप्लाई हो गया तो सबसे ज़्यादा दुबाती भी वही है और physical chemistry को आप moderate level पर लेके चले क्योंकि वहां पर numerical है तो numerical practice करना बहुत ज़्यादा important है ठीक है सो इस paper से तो मैंने यही analysis की है कि काफी अच्छे numerical questions, direct questions और previous year के मुकाबले I can say कि इस साल वाला जो अपका exam हुआ है एक अच्छा खासा level यहाँ पर increase होता हुआ मुझे देखने को मिला है clear so this is all about the short analysis और इसी के साथ जैसे की बच्चों का ना हमेशा question होता है कि मैं what about the cutoff किती cutoff जा सकती है क्या हो सकता है so देखो cutoff की अगर मैं बात करूँ तो मैं 150 को as the minimum लेके चलूँगी ठीक है कि 150 तो आपके पास जो है वो होने ही चलिये marks इसके अलावा 150 to 170 plus you can expect कि इतनी merit आपके पास जा सकती है देखो 120 से कम तो बिल्कूल भी नहीं है ठीक है क्योंकि काफी जादा बच्चों को अच्छा एक्जाम भी हुआ है ठीक है एक तो हमारे पास आप लोग अपना टाइम से कम्प्लीट कर पाई हो या नहीं लेकिन यह भी बहुत बड़ा आपके लिए था कि आपको टाइम से भी कम्प्लीट करना था उतके बाद I can say कि जादा टाइम एक क्वेशन पर नहीं रुकना था ठीक है तो एक वो भी बच्चों से कही ने कहीं मिस्टेक हुई है फिर इस क्वेशन को जानना कि कौन से क्वेशन अटेम्ट करना है या नहीं करना है ये भी एक पार्ट था तो overall I can say कि आपके पास जो पेपर का लेवल था that is your what moderate to high level था ठीक है अगर मैं एक नॉर्मल एक वर्ड का यूज करूं सो I can say moderate to high level का exam आपको यहां पे देखने को मिला है ठीक है जिसमें I can say कि आपके पास direct questions भी थे tricky questions भी थे और doable part भी था और इसी के साथ I can say कि अगर मैं tricky part की बात करते हूं कि कहां से tricky part आपके पास आया था तो जो आपके पास physical chemistry थी उसने क्या किया कि जो आपके पास electro chemistry से related case study वाले questions थे वो आपके पास क्या थे थे तो doable part but actual में वहां पे थोड़ा सा आपको दिमाग अप्लाई करना पढ़ना थ सकता था कि किस तरीके से question को solve किया जाएगा ठीक है so I can say कि जो electro chemistry बादा chapter था उसने दोड़ा सा tricky role play किया है उसके बाद numericals नुमेरिकल्स पर work करना शुरू कर दो अगर कुछ बच्चे अभी और exam देंगे तो numericals को solve करना बहुत जादा important है chemistry में जब भी questions आते हैं definition based भी आते हैं application based भी आते हैं numerical based भी आते हैं then आपका कोई conceptual based भी रहता है जैसे कि especially organic chemistry में आपने देखा होगा कि direct जो है वो pka acidity constant की values की उपर questions पूछे गए थे और इसके लबद सबसे अच्छा पार जो इस paper में था वो थे आपके पास match the following जिसमें अ all about the analysis अभी तर जैसे मैं question की बात करूगी यहां पर कि हमारे पस ने question आया था that which among the following is not an analgesic कि इसमें कौन से analgesic नहीं है तो देखो मैंने जब प्लास्में करवाया था मैंने उस time भी कहा था कि आपके पास examples are very very important तो जैसे हम application based questions को करते हैं तो आहां पर examples आपके पास सबसे important होते हैं अभी जैसे मैं यहां पी options की बात करूँ you have morphine, codeine, heroin, rentidine यह सभी चीज़े प्रेजन थी और यहां पी यहां पी first three options की बात करूँ तो वो सारे के सारे क्या है narcotic analgesic drugs है ठीक है not end के बारे में पूच जाता है so that is your rentidine क्योंकि rentidine जो है वो एक entested है तो वो एक analgesic की तरह behave नहीं करता है clear so this is all about this question और इसी के साथ एक और अगर मैं question की बात कूँ तो जैसे यह देखिए d block element से यह आपके पास question था और देखो मैंने जब भी आपको d block element करवाया है ना मैंने आपको हमेशा एक बात कही है कि यहां पे unpaired electrons electronic configuration colors catalyst के ऊपर 110% sure questions देखने को मिलते हैं और आपके पास questions आएं भी है इसके बार जब हम आपके paper को solve करेंगे आप तब भी देखेंगे कि मैंने मैं वहां पर बताऊंगी कि मैंने कैसे कहा था कि यहां से question आ सकते है ठीक है अभी जैसे question था अब जिन बच्चों को electronic configuration पता है तो यह question आराम से हो सकता था जैसे हमारे पास क्या था vanadium था chromium था and magnesium था and we know that कि chromium में exceptional case होता है that is 3D54S1 so this is the first ionization this is the second one तो अभी पात था कि unexpected electronic configuration है and साथ में यहां पे half filled shell है so that is the more stable so यहां पे जो आपके पास answer आना था that is where option 3 आना था chromium, magneze और vanadium इस तरीके से आपके पास answer वहां पे देखने को मिल सकता था clear और इसी के साथ अभी आप यहां से भी देख लीजए कि color के उपर भी question आ रखा था कि कि किस तरीके से solution में इन options में से same color आपको देखने को मिल सकता है so मैंने कई बार यह चीज बताई है कि जब आपके पास unfair electrons क्या हो जाते है same हो जाते हैं तो आपके पास वहां पे क्या होता है same color की formation आपको देखने को मिलती है so that is why यहां पे option 3 आपके पास रही था क्योंकि यहां पे से unfair electrons आपके पास exist कर रहे हैं ठीक है so आपने यह चीज़े देखी कि inorganic chemistry में क्या था कि आपको concept का पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है ठीक है so overall अगर मैं एक बार फिर से analysis की बात करूं so I can say paper level is moderate to high level previous year से अच्छा खास ता level increase होता हुआ यहां पे देखने को मिला है ठीक है organic 25 questions, physical 15 questions और inorganic 12 questions आर देर इसके अलाबा physical chemistry ने थोड़ा सा tricky part play किया है due to the numerical and the electrochemistry case study questions सो यह बहुत important है कि जब आप इस exam के लिए जाएं तो case study वाले questions जरूर करके जाने है ठीक है case study actual में क्या है कि जो चीजें हमने पड़ी है उन्हीं के basis पे होता है ठीक है most probably cut off कि अगर मैं बात करूं तो 150 to 175 plus आप लेके चल सकते हैं क्योंकि इतना marks तो आपको वहां पर देखने को मिलेगा ही मिलेगा 50 में से 40 questions आपको attempt करने थे and I hope कि आपने बहुत सोच समझ के 10 questions को skip किया होगा clear so this is all about the analysis of the chemistry जो भी आपका CUT में exam हुआ है I hope कि आप लोको का exam बहुत अच्छा हुआ होगा and this is all about the short analysis of your exam thank you so much for this session I hope कि जितने भी चीजें हमने यहां पर discuss की है वो आपको समझ में आगया होगा clear so this is all about for today's session thank you so much